नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो काफ़ी सारे भाई इस बात को लेकर के कंफ्यूज रहते हैं कि उनके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है, अगर है तो फिर कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे पता करेंगे कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है, अगर है तो फिर कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर के स्टेटस को चेक करने के लिए मैं आपको ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो अपने आधार में मोबाइल नंबर स्टेटस को चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ओपन करना है और गूगल क्रोम के सर्च बार में आपको टाइप करना है U I D A I और सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में आपको सबसे ऊपर ही एक वेबसाइट नज़र आएगी U I D I dot G O V dot in, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप जो है इस वाले पेज पर आ जाओगे। अब यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है, तो मैं यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपकी जो मर्ज़ी हो वो लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक छोटा सा नोटिफिकेशन नज़र आएगा, तो आपको यहाँ से क्रॉस करके इसको हटा देना है। हटाने के बाद में आपको ऊपर की तरफ आना है और अब यहाँ पर देखिए एक कॉलम आ चुका है आधार सर्विस का, और इस वाले कॉलम में यहाँ पर एक ऑप्शन दिया है वेरीफाई एन आधार नंबर, तो आपको वेरीफाई एन आधार नंबर पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप जो है इस वाले पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा, मैं मार्क कर देता हूँ, चेक आधार वैलिडिटी, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप जो है इस वाले पेज पर आ जाओगे। अब यहाँ पर आपको ऊपर वाले कॉलम में अपना आधार नंबर भरना है और नीचे वाले कॉलम में आपको ये कैप्चा कोड भर देना है। कैप्चा कोड आपको सेम टू सेम भरना है। तो चलिए मैं ये सारी चीज़ें भर देता हूँ। तो मैंने ऊपर वाले कॉलम में आधार नंबर भर दिया है, नीचे वाले कॉलम में कैप्चा कोड भर दिया है। कैप्चा कोड आपको ध्यानपूर्वक भरना है। इसके बाद में नीचे प्रोसीड का बटन दिया है, आपको प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में हम थोड़ा सा वेट करेंगे। अब वेट करने के बाद में देखिए यहाँ पर हमारा स्टेटस आ चुका है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा मोबाइल नंबर आधार से लिंक है उसके लास्ट के तीन अंक यहाँ पर शो हो रहे हैं। तो अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर के तीन अंक जो है शो हो जाएंगे। अगर लिंक नहीं होगा तो इस जगह पर आपको एन I double L यानी नील लिखा हुआ आएगा। तो इस तरह आप जो है पता कर सकते हो कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं। फिर मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।